अब परति नहीं है तो उसको आप अकास में क्यों दे दिए इतने बड़े बैनर में आप दे दिए 70% वाले student को नहीं तो आप जैसे की देखिए आप अकास में तो दे दिये ठीक है इतने बड़े इंस्टिचूट में दे दिये बहुत बड़ी इंस्टिचूट है अब बहुत अच्छी इंस्टिचूट भी है लेकिन उस अकास इंस्टिचूट के लिए एक अच्छा बच्चा भी चाहिए आप बच्चा मानले जे 70 परसेंट वाला है आप बच्चे को दे दिये वहां पर बच्चा जा रहा है एसी में बैठ करके दो घंटा आ रहा है और इसके बाबजुद भी आपके बच्चे का एजुकेशन नहीं हो रहा है तो आप कहा रहा है कि प्राइवेट टीचर प्राइव तो सर आप अकास वाले को ही बोलिए कि भाई आप दू लाख रुप्या लेवे किये हमसे एक लाख रुप्या और ले लीजिए इसको थोड़ा घर पे आके प्रसनल गाइड कर दीजिए यह तो कोचिंग में ही भेजके गाइड कर दीजिए अभी आप घर पे एक टीचर को बुलाईएगा उसको 3,000-4,000 रुपया दीजिएगा और उसमें खोजिएगा कि महा पिद्वान पंडित आजा मेरे यहां पंडित चल जाएगा आप 10,000 रुपय महिना दीजिएगा तब जाएगा उस लेबल का आप खोज रहे है क्वालिटी उस लेबल का आपको पे करना ह होगा जहां पर आप पे कर दिये वहां से आपका मिल नहीं रहा है आप घर पे बुलाईएगा 3,000-4,000 दे करके किसी को भी कोई क्या कर देगा आप परिशान नहीं देखें ठीक है दुनिया में चलने के लिए हर वेक्ति के पास अपना अपना दिमाग है उसके अनुसार चलेंगे हम आपके पदेखिये और हम लोग 15 साल से काम कर रहे हैं आज से काम नहीं कर रहे हैं और बहुं सारे पैरेंट्स को देखें कुछ पैरेंट्स के बच्चे ट्रैक से नीचे चल रहे हैं उनके पैरेंट्स के डिसीजन के कारण आप डिसीजन सही नहीं ले पाते हैं आप जहां पर उजे भेजना चाहिए वहां पर भेज नहीं पा रहे हैं अब बताईए अकास में आप देने के बाबजूद आप क्या कहते हैं मिन्स की प्रैवेट टीचर खो बिद्वान पंडित चला जाएगा सो बताईए विद्वान पंडित तो अकास में है सर वहां पर आप जा करके उनको बोलिए कि आप हमसे एक लाख रुपिया डेड़ लाख रुपिया दू लाख रुपिया और ले लीजिए अगल बगल महले में आप हैं तो कंकरवाग इरिया में बहुत सारे इसे हैं जो टीचर लोग खोले हुए हैं डिरेक्ट टीचर के पॉकेट में 10,000, 20,000, 25,000 रुपया देते वो टीचर बच्चे को प्रस्नली बिट पैट करके पढ़ाता एक एक चीज तोर के बता आता अगर देखिए मेरा कहना साफ है आपको बुरा लग रहा होगा लेकिन सच्चाई भी यही है बच्चे को परिशान कर रहे हैं बच्चे को आप 10 जगा भेजिएगा 24 गंटा में 5-6-7 गंटा अकास में लग जाता होगा दो घंटा उधर दो घंटा कोई टीचर आएगा बच्चा जब तक आपका सेलफ है स्टडी नहीं करेगा तब तक बच्चा आगे नहीं बर सकता है एक अच्छा बच्चा मिलने पर अच्छा रिजल्ट भी उसका आता है तो इसलिए आप अपने बच्चे के लिए बहतर टीचर चूज करें बहतर डिसीजन ले और जबकि डिसीजन लेने में आप नहीं होता है तो कॉंसलर को संपर्क करें कि यह देखें बच्चा में कमी नहीं है अब एक बात आपको बता दे हैं हमको कमी नजर आ रहा है पैरेंट्स में बच्चे में कमी नजर नहीं आ रहा है बच्चा को याइसा बनाना चाहाएंगो यह सा बन जाए जब बच्चा आपका आज थोड़ी तेन्थ में आ गया डिरेक्ट ऐले में बच्चा पहले हिं में परहा होगा ट्ीपनों सब्हों कि इस लिए बच्चा आज कमज़ोड हो गिए लटते होकि रह घाम Ett्र कि तो नहीं देपाएंगे रखना कि आपके बच्चे को 11 में मैत भी परहा दें फिजिक्स भी परहा थे के सुनिए न चाहिए सुनिए देखे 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 एक बात आपको बता रहे हैं आप बहुत अनुभवी आदमी है लेकिन आप थोरा सा मेरा बात सुन दीजिए अगर आपका बच्चा पढ़ने में एवरेज है तो उसको बड़े यह विरेज नहीं है तो आप बढ़िया ऐसा टीचर ढूंड़िए ठीक है ना ऐसा लरका देखना होगा जो जश्ट गेड़ेट और किया भी अच्छा से ना वह भी जाके बच्चे को अच्छे से परहा देगा आपके बच्चे को अभी मैथ में हमारे हिसाब से जब ऐसा बात बोल रहे हैं तो उसको 8-9-10 का मैथ पढ़ना जरूरी है ना कि 11 का समझ में ही नहीं आएगा 8-9-10 का मैथ को अच्छे से पढ़ना समझना जरूरी है इसके बाद 11 का समझ में आएगा तो इसके लिए आपको बेश्ट क्या करते हैं मिन्स की रहेगा जो कोई एक स्टुडेंट टीचर जो होते हैं जो पढ़ रहा रहे हैं पार्ट टाइम में उनको एक पकरा जाए वह आपसे थोड़ा सा कम चार्ज में भी और उन्हीं को आप 500,000 ज्यादा दीजिएगा आपक उसके पास उतना समय भी नहीं है कि वो बच्चे को रगरते रहेगा क्योंकि उसके पास ठ्योड़ी देगा फर्मूला देगा बच्चे को याद करना है बच्चे को समझना है बच्चे को सॉल्व करना है जो स्टूडेंट अभी तयारी कर रहा है जो पैसन से पढ़ाना चा और वो टीचर अगर आपके बच्चे को एक घंटा पढ़ाएगा तो आपके बच्चे को पांच घंटा बैठ कर पढ़ना होगा तब जाकर के रिजल्ट आएगा वो एक घंटा डेल घंटा जाकर पढ़ा दिया इसके बाद हो चला आया ने बच्चा जब सेलफेश टड़ी नहीं करेगा तो बच्चा आगे की और कैसे बढ़ेगा यह बात एदम कटू सकते हैं इसके लिए आप देखिए ना टीचर को दोस्त दीजिए ना बच्चे को दोस्त दीजिए दोस्त जो है आप अपने उपर लीजिए कि हमारा डिसेजन गलत निकला हां कि हम अपने बच्चे को आकास में दे दिए यह हमारा डिसेजन गलत कि चलिए ठीक है आप अपना एड्रेस हमको भेज दीजिए एक बाल फॉट्सप पर हम देखते हैं जिसको भी हम भेजेंगे उसको आप एक महिना देखिएगा कि चार-पाइचार रुप्या लेगा आप से आपके बच्चे को जा करके बनाएगा और थोरा सा आपको भी अपने बच्चे पर बोलना पड़ेगा ध्यान देना पड़ेगा कि बेटा टीचर के जाने के बाद बैठ करके और जो थीक है ठीक है ठीक है ठीक है